नमस्कार साथियों, मैं हूं यशपाल और आज का जो वीडियो मैं लेके आया हूं ये है कोटेशंस। आज की कोटेशंस जो हैं वुमेन पे। तो अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं अगर, तो ये यूपीएससी मेंस के जीएस आंसर राइटिंग में इनका यूज़ हो सकता है, एसे में इनका यूज़ हो सकता है, एथिक्स में भी अब इनका यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप रीडर हैं तो आप इन कोटेशंस को याद रख के जब भी कहीं किसी विषय पे, आपकी किसी टॉपिक पे, किसी इशू पे अगर आप बातचीत करूँ तो इन टॉपिक्स, इन कोटेशंस का आप उदाहरण दे सकते हैं, अपनी बात को साबित कर सकते हैं, एक मैच्योर इंसान दिख सकते हैं इन सब चीज़ों को करने से। तो आओ मिलकर इन चीज़ों को शुरू करते हैं। हिलरी क्लिंटन ने कहा है, Women are the largest untapped reservoir of talent in the world. कि अगर हम ये देखें कि इस संसार में जो वुमेन ही एक ऐसा भंडार है जिनकी क्षमता को इस संसार में बिल्कुल भी प्रयोग में नहीं लाया गया है, वो अनयूज्ड पड़ा हुआ है। अगर हम चाहते हैं समाज का, इस पूरे विश्व का विकास करना, तो हमें ज़रूरी है कि उसको क्या करें, वुमेन का जो वुमेन रिसोर्सेस हैं उनको हम मैन फील्ड में लाएं, उनको यूज़ करें। जैसे देखो, हर इस पूरी पृथ्वी पर जितनी भी आबादी है, फिफ्टी परसेंट मैन है, फिफ्टी परसेंट वुमेन है, लेकिन कम से कम पाँच परसेंट, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच परसेंट वुमेन ही मैन स्ट्रीम में काम कर रही हैं, बाकी नाइन्टी फाइव परसेंट मैन के हवाले है सारा काम। तो क्या ऐसी समाज की प्रगति हो सकती है? तो इसलिए इससे क्या हो रहा है, जब फिर वो देखो ना, अगर हम पाँच परसेंट वुमेन आगे आ रही हैं तो नाइन्टी फाइव परसेंट जो वुमेन है उनका जो वो वो एनर्जी है, जो पढ़ाई की है, जो उनके पास स्किल्स है, वो सारे वेस्ट जा रहे हैं। तो इसलिए उनको भी हमने, हमें मेन स्ट्रीम में लाना चाहिए। अगला कोटेशन है ब्रिंगम ब्रिंगम ब्रिघम यंग का। वो बोलते हैं, you educate a man, you educate a man, you educate a woman, you educate a generation. कि अगर आप एक आदमी को, पुरुष को एजुकेशन देते हैं तो आप सिर्फ एक पुरुष को ही एजुकेशन देते हैं, लेकिन अगर आप एक वुमेन को एजुकेशन देते हैं तो आप पूरी जनरेशन को एजुकेशन देते हैं। इसको इस तरह से समझाते हैं, जैसे वुमेन, औरत जब छोटी होती है तो अपने मायके में होती है, अपने घर में होती है। अगर उसको एजुकेशन देते हैं तो अपने घर में जहाँ वो पली बड़ी है वहाँ उस परिवार को संभालती है। अगर फिर वो जब शादी हो जाती है दूसरे घर में जाती है, वहाँ भी वो एजुकेशन से संभालती है, उस घर को भी संभालना है। फिर उसके जब बच्चे होंगे उन बच्चों को भी एजुकेशन, ज़्यादातर बच्चे अपनी माँ के साथ ही रहते हैं, तो इसलिए। लेकिन अगर एक पुरुष को आप एजुकेशन देते हैं ना, सबसे पहले तो अपने घर में ही रहता है, फिर जब वो घर में ही रहता है, शादी होने के बाद ज़्यादातर बाहर ही अपने काम में मशरूम रहता है, मतलब बिजी रहता है, मसरूफ़ रहता है, तो बिजी रहता है। तो फिर घर पे कौन बचा? बच्चों का ज़्यादातर ज़िंदगी किसकी, एक माता के साथ बनती है। तो अगर एक माता को पढ़ाया होगा, एक लेडीज़ को, एक स्त्री को, एक लड़की को पढ़ाया होगा, तो हमने पूरी जनरेशन को ये एजुकेशन दी होगी।
अगला है कोफी अन्नान बोलते हैं to to educate girls is to reduce poverty. अगर हम चाहते हैं कि पॉवर्टी मतलब वुमेन को एजुकेशन देना मीन्स पॉवर्टी को कम करना है, सच बात है, क्योंकि इतनी ज़्यादातर गरीबी कैसे है, बहुत सारी औरतें इंडिपेंडेंस क्यों नहीं है, डिपेंडेंस है किसी पे। तो जब कोई मान लो इंसान, एक इंसान घर में कमाने वाला, चार इंसान उस पर खाने वाले हैं, तो बताओ वो फिर कौन सा वो अमीरी में जा पाएगा? नहीं ना। लेकिन मान लो दो घर में इंसान है, एक औरत है एक मर्द है, और क्या अगर दोनों कमा रहे हैं, उनको हम शिक्षा दी है, दोनों उस लायक हैं, काम कर रहे हैं, कमा रहे हैं, तो उस घर में गरीबी आएगी? नहीं आएगी। लेकिन अगर मान लो एक कमा रहा है एक खा रहा है घर पे, तो मतलब हो सकता है जो कमाने वाला वही बीमार हो जाए, तो फिर गरीबी तो गरीबी होगी, अमीरी कहाँ से होगी। तो इसलिए अगर हम औरतों को शिक्षा देते हैं तो हम गरीबी का स्तर कम करते हैं। अगला है कोफी अन्नान जी बोलते हैं empower a women empower a community, कि अगर हम एक औरत को सशक्त करते हैं तो हम पूरी कम्युनिटी को सशक्त करते हैं, एक पूरे वर्ग को सशक्त करते हैं। जैसे मर्द तो सशक्त हैं ही, अभी देखो जो हमारा जो समाज चल रहा है इसमें तो मर्द एम्पावर तो हैं ही, लेकिन जब मर्द एम्पावर हैं तो कुछ भी तो नहीं हो रहा है। तो अगर हम चाहते हैं कि समाज हमारा कम्युनिटी एम्पावर्ड हो तो उसके लिए ज़रूरी है कि हमें औरतों को भी एम्पावर करना ज़रूरी है। सबसे पहले औरतों को जो एम्पावर करना ज़रूरी है। जब औरतों को एम्पावर किया जाएगा तो वो समाज ऑटोमेटिकली एम्पावर हो जाएगा, सशक्त हो जाएगा। अगला कोटेशन है क्रिस्टीना लगार्डे का, वो कहते हैं when womens do better economies do better, कि जब औरतें किसी भी अपनी फील्ड में बेटर करती हैं, ज़्यादा उपलब्धियां हासिल करती हैं, तो वो हमारी इकानमी भी ग्रोथ करती है। कैसे देखो ना, हमारे देश में जैसे फिफ्टी परसेंट वुमेन है, फिफ्टी परसेंट मैन है, फिफ्टी परसेंट बंदे ही मैन ही काम कर रहे हैं, तो फिफ्टी परसेंट जो हमारे रिसोर्सेज है, वुमेन रिसोर्सेज, वो तो हमारे वेस्ट में जा रहे हैं ना, बिना मतलब के वेस्ट हो रहे हैं ना। तो अगर हम उनको भी अगर फील्ड में लाएं तो हमारी इकानमी कितनी बेटर करेगी। और साइकोलॉजिस्ट का, एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि वुमेन जो हैं मर्दों से ज़्यादा किसी भी काम में सक्सेसफुल हो सकती हैं, उनमें ज़्यादा स्किल्स होते हैं, उनमें ज़्यादा पेशेंस होता है, वो किसी भी चीज़ जो मैनेज मैनेजरियल क्वालिटीज़ होती हैं वो उनमें अच्छी होती हैं एक मर्द की तुलना में। जैसे विवेकानंद ने कहा है, अगला कोट है, there is no chance of the welfare of the world unless the condition of women is improved. It is not possible for a bird to fly on one wing. के स्वामी विवेकानंद जी बोल रहे हैं कि इस कोई भी मौका नहीं है कि अगर इस जब तक हम वुमेन की स्थिति को सुधारेंगे नहीं, हमारे पास एक भी मौका नहीं कि जिस इस पूरे संसार की कंडीशन इम्प्रूव हो, स्थिति इम्प्रूव हो, अच्छी हो। क्योंकि एक पंख पर कोई भी, मान लो ये पूरा संसार क्या है, पंख, पंक्षी है, इसके दो पंख क्या हैं, औरत और मर्द। लेकिन मान लो हमने मर्दों को ही सशक्त किया हुआ है, मर्द ही अब सब कुछ कर रहे हैं, तो बताओ एक पंख पे वो उड़ पाएगा, जिस संसार चल पाएगा? नहीं। इस संसार को चलाने के लिए ज़रूरी है कि इस संसार के जो दोनों पंख हैं, जो औरत और मर्द हैं, स्त्री और पुरुष हैं, दोनों को एम्पावर्ड होना चाहिए, दोनों को बराबर होना, तभी ये संभव है कि हमारा समाज आगे बढ़े, प्रगति करे।
अगला कोटेशन है मलाला यूसुफज़ई का। वो कहते हैं कि we cannot all succeed when half of us are held back. कहते हैं कि हम सब कभी प्रगति नहीं कर सकते हैं। और कैसे प्रगति कर सकते हैं? जब हमारी आधी पॉपुलेशन है, जो Women है, औरतें हैं, उनको अगर हम पीछे रखेंगे तो कैसे आगे बढ़ेंगे? कुछ हो पाएगा? नहीं हो पाएगा ना। जैसे मैंने अभी एग्जांपल दी कि एक बार एक घर में दो इंसान है, एक पुरुष है, एक स्त्री है, एक कमा रहा है, दूसरा खा रहा है, तो वो खर्चा कम ही तो होगा ना। लेकिन मान लो दोनों जब वो काम करेंगे, दोनों कमा के लाएँ तो उस लाएँगे तो उससे क्या होगा? वो उनका खर्चा जो बर्डन है एक पे इंसान पे है, वो दोनों का बन जाएगा। और उससे क्या होगा ना, जब औरत भी काम करेगी बाहर जाके तो उससे क्या होता है कि घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी में मर्द भी अपना हाथ बटाएँगे, आधी आधी रिस्पॉन्सिबिलिटी करेंगे, दोनों कमाएँगे, दोनों घर का काम करेंगे। लेकिन अगर वो ऐसा नहीं करेंगे, औरत घर पे ही रहती है तो पूरा घर का बर्डन उस पर आ जाता है और पूरा फाइनेंशियल रिसोर्सेज का बर्डन मर्द पे आ जाता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि Women को हम आगे लाएँ। अगला है मिशेल ओबामा का जो कोट, वो बोलती हैं the measure of any society is how it treats its womens and girls. कि हम किसी भी सोसाइटी का जो पैमाना है, उसका जो प्रगति है, हम इस तरीके से निर्धारित कर सकते हैं कि वो जो समाज है औरतों को और लड़कियों को किस तरह से ट्रीट करता है, उनके साथ कैसा व्यवहार करता है। अगर कोई भी समाज अगर अपनी औरतों से, लड़कियों से अच्छा व्यवहार करता है तो हम मान सकते हैं कि वो एक अच्छा समाज है, एक प्रगति की ओर बढ़ने वाला समाज है और बढ़ेगा। लेकिन जहाँ पर औरतों को अच्छे से ट्रीट नहीं किया जाता, उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं होता है, तो हम उस समाज की कभी, उस समाज से ये कभी भी अपेक्षा नहीं कर सकते हैं कि वो समाज कभी प्रगति कर पाएगा। तो इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं समाप्त। जल्द ही मैं दूसरा वीडियो भी लेके आऊँगा दूसरे टॉपिक पे। धन्यवाद।